हेलो दोस्तों, तो history शॉर्ट्स में आप सबका स्वागत है। लास्ट टाइम हमने बात की थी अगस्त ऑफर के बारे में, उसी की कंटिन्यूशन में अब हमारे पास है crips mission. देखिए 1940s में वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया था, पर ब्रिटेन को बहुत ज़्यादा लॉसेस का सामना करना पड़ा। एंड इवेंचुअली जब 1942 में जापान ने रंगून को भी कैप्चर कर लिया तो ब्रिटेन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा दबाव है कि इंडिया की cooperation अब किसी भी हाल में चाहिए। तो इस वजह से हमारे पास एक crips mission आता है जहाँ की जिसकी हेडलाइन है the earliest realisation of self government in India, कि हम आपको डोमिनियन स्टेटस तो दे ही रहे हैं, पर जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग बॉडी होगी it will be solely in the Indian hand, जो कि हमारे पास अगस्त ऑफर में नहीं था। उसके अलावा जो डोमिनियन स्टेटस है उसके साथ आपको एक और प्रिविलेज मिलेगी जो कि है right to secede from the Commonwealth. आपकी मर्जी है, आपने कॉमनवेल्थ के अंदर रहना है या नहीं रहना है। तो इसी के साथ चलते प्रोविंसेस को खुश करने के लिए there was a right of secession and non accession of provinces, and Gandhi ji ने इसको कहा था पोस्ट डेटेड चेक।